उस्ती करण के दलदल में कॉंग्रेस इतना दूब गई है कि उससे कभी बाहर नहीं निकल सकती। कॉंग्रेस ने जो गोषणा पत्र बनाया है वो कॉंग्रेस का नहीं ऐसा लगता है मुस्लिम लिख का गोषणा पत्र लिखता है। कुष्टी करण के दवाव में ही कॉंग्रेस हो या सपा तिये एका भी विरोथ कर रही है। विदेशी धर्ती पर अत्याचार की बज़र से भागे भागने के लिए मजबूर हुए हिंदुओं और सिख भाई बैनों को आप मुझे बताइए मेरे इन हिंदु भाईयों बैनों को मेरे इन सिख भाई बैनों को बारत अगर नागरिता नहीं देगा तो कोई और देगा क्या नागरिक्ता देनी चाहिए नहीं देनी चाहिए वो अपने हैग नहीं है उनको हमें समालना चाहिए नहीं समालना चाहिए CAA का यहां पिलभीत में रहने वाले अनेक परिवारों को मेरी आपको गारंटी है आप एपलाई कीजिए आपका हमेशा हमेशा की मुसीबतों से मुक्ति मिल जाएगी आप भारत के नागरिके नाते गर्वसे जी पाएंगे लेकिन कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी इस पर भी अत्राज जता रही है साथियों यहां इस सभा में बड़ी संख्या में हमारे यह सरणार्थी भाई बैन भी है हमारे सिख भाई बैन भी है समाजवादी पार्टी आज जिस कॉंग्रेस के साथ खड़ी है उस कॉंग्रेस ने चोरासी में हमारे सीख भाई बैनों के साथ क्या किया था वो कोई भूल नहीं सकता यह भाजपा है जो सीखों के साथ पूरी शक्ती से खड़ी है उनकी भावनाओं को समचते हुए काम करती है हमें गर्ब होता है जब करतारपूर साहब कोरिडोर के द्वारा लाखोस्त धारों तसकों से जो उनके मन में दर्द था पीड़ा थी उससे मुक्त हो करके आज करतारपूर साहब जाकर के मत्था टेक करके हमें आशिरवात लेके आते हैं यह भाजपा सरकार है जितने लंगर की बस्तों पर से जी एस टी हटाया हमने स्रीहर बंदर सहाब के लिए एप सी आप